नमस्कार, कैसे हैं भाई आप लोग? सब बढ़िया? देखिए, बहुत ज़्यादा जो डाउट आ रहा था ना कि सर मुझे याद नहीं रहता, आज पढ़ता हूँ एक दिन बाद भूल जाता है, मैथ्स का पिछला चैप्टर पढ़ता हूँ अगला चैप्टर भूल जाता है, अगला चैप्टर पढ़ता हूँ पिछला चैप्टर भूल जाता है, GK याद नहीं रहता, Vocab याद नहीं रहता है। तो जो आपका रिटेंशन पावर है ना, जितना दिमाग आपका रिटेन कर सकता है, उस चीज़ को आपको बढ़ाना होगा। एक चीज़ बताता हूँ मैं आपको, एक फॉरगेटिंग कर्व होता है। फॉरगेटिंग कर्व के बारे में बताता हूँ, देखिए स्क्रीन पे दिखाई भी दे रहा होगा। फॉरगेटिंग कर्व क्या होता है ना कि जैसे आज आप कोई चीज़ याद किए तो ये आपको एक महीने बाद सिर्फ 15% याद रह जाएगा अगर आप उसको रिवीजन नहीं करते हैं तो। अगर आज आप कोई चीज़ याद करते हैं तो सिर्फ 30 दिन बाद आपको सिर्फ 15% याद रहेगा और 3 दिन बाद वो सिर्फ आपको 60% याद रहेगा, 40% आप भूल जाएंगे। ध्यान से सुनना, कर्व में देखो दिख रहा होगा। तो इसको क्या करना होता है, इसको करना होता है रिपीटेटिव रिवीजन। अगर आपको कोई चीज़ बहुत देर तक अपने दिमाग में रिटेन करनी है तो या तो आप उसको किसी चीज़ से कनेक्ट करके याद करिए, ट्रिक बना के याद करिए, अपने बर्थडे से जोड़ के कोई डेट याद करना है तो अपने बर्थडे से जोड़ लिए, अपने पापा के बर्थडे से जोड़ लिए, कोई भी चीज़ जैसे याद करना किसी से कनेक्ट कर लिए तो आपको ज़्यादा देर तक याद रहेगी। या तो रेपिटेटिव रिवीजन। अब रेपिटेटिव रिवीजन देखिए, जो आपको फॉरगेटिंग कर्व दिखाई दे रहा है ये कैसा है, इसमें दिखा रहा है कि जब आप पहले दिन याद किए हैं तो आपको 100% सब कुछ याद है। दूसरे दिन और तीसरे दिन अगर आप इसको रिवीजन करेंगे तब आपको जाके कहीं 60% तक याद रहेगा तीसरे दिन अगर आप रिवीजन करते हैं तो। तीसरे दिन के बाद पांचवें दिन फिर से आपको उस चीज़ को रिवाइज करना है और पांचवें दिन के बाद फिर आठवें दिन आपको फिर से इसको रिवाइज करना है। पहला दिन याद किए, तीसरे दिन रिवाइज करना है, पांचवें दिन रिवाइज करना है और आठवें दिन रिवाइज करना है। ये 3 रिवीजन आपको लगातार करनी है, तब जाके आपको कोई चीज़ लंबे समय तक याद रह सकती है। ये लगभग आपको एक महीने तक याद रहेगी। एक महीने के जैसे ही एक महीने खत्म होने से पहले पहले आपको एक बार फिर से इसको रिवाइज करना है। इसीलिए कहा जाता है कि revision is the key to success. सिर्फ पढ़ना ही सक्सेस के लिए, आपके एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए नेसेसरी नहीं है, आपको रिवीजन रिपीटेटिव करना पड़ेगा, तभी चीज़ें आपको याद रहेंगी। और जितना ज़्यादा आप रिवीजन करेंगे ना, उतना ज़्यादा आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, और जितना अच्छा आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा उतनी देर तक आपको चीज़ें याद रहेंगी और आप अपना अच्छा स्कोर कर सकते हो, आप अपना बेस्ट दे सकते हो, चाहे वो कोई भी हो। चाहे ये वीडियो जो है SSC की तैयारी कर रहा हो, UPSC की तैयारी कर रहा हो, स्कूल में हो, कॉलेज में हो, कहीं भी हो, इसके लिए बहुत ज़रूरी है। आप जो भी चीज़ पढ़ाई कर रहे हैं ना, उसका revision करना बहुत ज़रूरी है। जितना ज़्यादा आप revision करेंगे वो चीज़ें आपको उतनी ज़्यादा ही याद रहेंगी, ठीक है। ये एक फॉरगेटिंग कर्व के द्वारा मैंने आपको सोचा था समझा दूँ थोड़ी छोटी सी चीज़। दूसरा डाउट लोग पूछ रहे थे कि सर आप ये बताइए कि पढ़े कैसे मनोहर पांडे को, क्योंकि वो तो वन लाइनर है। देखिए वही सेम चीज़ है, जब आप पहली बार पढ़ेंगे तो आपको कुछ समझ में आएगा। तो कोई आपको अगर कहता है कि आपको एक महीने में पूरा लूसेंट या पूरा मनोहर पांडे खत्म कर देंगे ना, वो गलत बोल रहा है, ऐसा नहीं कर सकते आप। एक महीना तो आपको एक पूरा सब्जेक्ट पढ़ने में लग जाएगा, आप कैसे ख़त्म कर देंगे अगर आपको इंटरेस्ट नहीं बन रहा है तो।
तो लूसेंट सबसे पहले, चाहे जो भी मनोहर पांडे मैं प्रेफर करता हूँ, तो मनोहर पांडे अगर आप किताब पढ़ रहे हैं, ओपन कर रहे हैं, नई किताब खरीदे हैं, तो सबसे पहले उस टॉपिक को पढ़िए जिसमें आपका इंटरेस्ट हो। जैसे मेरा इंटरेस्ट पॉलिटी में था तो मैं सबसे पहले पॉलिटी पढ़ता था। किसी भी किताब में सबसे पहले मैंने पॉलिटी ही पढ़ी है, क्योंकि उससे क्या होता है, इंटरेस्ट आता है और पढ़ने का मन करता है, क्योंकि जब आप अपनी इंटरेस्ट की चीज़ें करते हो तो आपको अच्छा लगता है, पता है। तो सबसे पहले जो भी चैप्टर आपको पसंद लगता है, जो सब्जेक्ट आपको अच्छा लगता है, उस सब्जेक्ट को वहाँ से पढ़िए और उसके बाद उसको रिपीटेटिव रिवीजन करिए। रिपीटेटिव रिवीजन मैंने आपको बताया ना, बार बार रिवीजन करेंगे तभी आपको चीज़ें लंबे समय तक याद रहेंगी। पढ़िए कम, रिवीजन ज़्यादा करिए। मैं क्या करता था, जब मैं अपनी तैयारी करता था, जब मैं पढ़ाई करता था, तो मैं एक हफ्ते में 7 दिन होते और उस 7 दिन में 5 दिन पढ़ाई करता था। मंडे से लेके फ्राइडे तक पढ़ाई करता था और सैटरडे संडे सिर्फ रिवीजन करता था। उस 5 दिनों में मैंने जितनी भी पढ़ाई की है उसको जितनी बार रिवाइज़ कर सकता था करता था, पढ़ता नहीं था। भले अगर रिवाइज करने में 2 घंटे लगा तो 2 घंटे रिवाइज़ किया, उसके बाद नहीं पढ़ा। 5 घंटे लग रहे हैं तो 5 घंटे रिवाइज़ किया, फिर नहीं पढ़ा। लेकिन Saturday Sunday was only for the revision मेरे तैयारी के टाइम पे। तो मैं चाहता हूँ कि आप भी ऐसा ही करें, आप अपने 5 दिन को पूरी कंप्लीट पढ़ाई दीजिए और उसके बाद 2 दिन बढ़िया से रिवीजन करिए, ठीक है। आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा और ऐसे पढ़ते रहिए, तैयारी करते रहिए। तब तक के लिए चलता हूँ, नमस्कार, जय हिंद।